हाई गाईज मेरा नाम है राजीव पांडे मैं यहाँ पर आपको प्रोजेक्ट बनाके दिखाएंगे जो कि हमारी कालेज की तरफ से हम लोगों को बनाने को मिला है इसमें हम आपको एक सोलर रेफ्रीजरेटर बनाके दिखाएंगे तो सोलर रेफ्रीजरेटर के लिए सबसे पहले है आपको करो हैप सब्सक्राइबा आपको कर दोगाए है सब्सक्राइब आपको 17 merak 275 पर यहां पर साइड में क्या होता है यहां पनी लगा हुआ है इसे यह दोनों साइड लगा हुआ था इस प्रकार से हम एक साइड से निकाल रख निकाल चुके हैं और यह क्या कर रहे हैं इस साइड से भी हैं इसको यहां से निकाल देते हैं तो हम बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ आगे की पाय बट रख रख़ा कार्डबूड यह मार कितनाई चका है हम यहां आपको नाप कहीं दिखा देते हैं यह देखिए हमारा यहां पर क्या है कि यहां पर नव रिखा हुआ है इस परकार से हमारा नव इंचे का हो गया और इसके चबाई कितनी है कि यह देखिए इसकी चवड़ाई 5,5 है लगभग एक इस साइज का हो गया और हमारे पास एक और इस साइज का है एक इसकी क्या है यह लंबाई कितने इंच है 11 इंच है आपको दिख रहा होगा यहाँ पर 11 लिखा हुआ है यह इस प्रकार से 11 इंच लंबा है और कितना बोड को काट के रखा अब इसे हम चिपकाएंगे क्या करेंगे अपने अगले प्रोसेस की तरफ निकलते हैं चिपकाने की तरफ तो हम इसे क्या करेंगे फेविक से चिपकाएंगे अभी उसके बाद तो फेविक से हम स्टार्ट करते हैं इसे चिपकाना तो आप यहाँ पर क्या किया है कि दो तरफ से इसे चिपका दिया है फेविक क्विक से आप क्या करेंगे हम इन दोनों साइट से भी इसमें क्या करेंगे कि लगा देंगे फेविक से उसके बाद हम आपको complete दिखाते हैं तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि हमने इसको क्या किया है कि यहां पर फेविक से चिपका दिया है यहां पर थोड़ा थोड़ा से बना रखा है बॉक्स की जहां अंदर से इधर की साइड हमारा दर्वाजा रहेगा जो कि फ्रीज में पुलेगा और हम देख लिजिए यहां पर इस प्रकार से बना दिया है कि यहां पर थोड़ा सा हमारा हीट सिंग लगेगा इसलिए इतना बच्चा हुआ है इतने दूरी अंदर हमारा रहाएगा बॉक्सपर बोटल इसप्रकार से इसको बना दिया है हम आगे चलते हैं चुलाने के लिए सबसे पहले हम यह लिया हैं प्वार्म ठेमकोल धर्मा कोल को हम कट कर लिये हैं इसे हमने क्या किया है पाज भाई पाज पाज उड़े पाज के पाज उड़े पाज पाज इंच पाज इंच लंबा पाज इंच चौड़ा हमने इसे कट किया है और इसे हमने क्या किया है यह हमारा है पाज लगवग थोड़ा सा बड़ा हो गय क्या है कि यह 8 लगभग 9 होने चाहिए ते कोई बात नहीं यहां पर आपको दीखने चाहिए यहां पर नहीं लेकिन यहीं तक है तो इस प्रकार से हमारा 8 और 9 इंच इस प्रकार से हमने ऐसे तीन बोर्ड कट कर लिए हैं अब इसे हम क्या करेंगे एक साथ में सबको चिपकाने का प्रयास करेंगे तो इसको चिपकाने के लिए फेवी कॉल का यूज करेंगे फेवी कुई नहीं लगाएंगे वरना यह क्या होगा फेवी कुई करके मेल कर देता है यह गरता है कि हीट कर के से पिखला देता इस प्रकार्ट से हम के हाँ पर इस साइड पर हम प्रॉण लगाएंगे और इस फेवी कॉल को लगाने बाद हम इसमें एक क्या करेंगे ऐसे इसमें एड़ कर देंगे मतलब चिपका देंगे तो वारी गाइज ऐसे ही एची तरीके से चिपक जाएगा ये चिपक और हम नेक्स चिपकाते हैं ये वाला तो तो क्या है कि सबसे पहले हमने आप ही आपको दिखाया था पीछे की कार्ड बोर्ड को काट रखा था हम ने कई साइज में उस साइज को हमने काड़ बोर्ड को एक बॉक्स दोस् снова किआ कि जो हमने पहले मीवारी कर में ख़का का ऐगनाई और इस जो कड़ड बोर्ड के वाक्स उने पहले बुनाता उसमें क्या किए फिट कर दिया यह हमने उपर डगा दिया क्योंकि चिपकाने बाद से टाइट करके रखने के लिए हमने टेप लगा रखा है देखी कुछ इस प्रकार से बन चुका हम ने इसके उपर धकन रखका है अभी इसमें बस धकन रखे ही है इसको भटाएंगे देखिए यहाँ पर क्या है कि यह जो हमारा थर्माकॉल है इसमें हम पेल्डियर मार्डियूल हीट सिंग के साथ रखेंगे देखिए हमने पेल्डियर मार्डियूल हीट सेंग यह सब क्या किया Master online मां लिया है यहाँ पर यह देखीए यह हमारा क्या है आपको Image में दिख रहा होगा यह हमारा प्रिर माड्य यह क्या है लिए ले तो इसमें क्यां आपको तो प्रेल्टिर माड्य यह बारबस से बारा साथ 36 ऑजे में स्वीच यहांपर आसानी से मिल लिया है ूसके बात और भी कित हम आपको दिखाते हैं यह हांँ ग questo और ही किट भी हमने आंलाइन मंगाई थी यह हमा रहाना है किसकी इस किट में देखिए यहां पर यह आप देख सकते इसमें एक टेप दिया हुआ है डबल साइड यह है डबल साइड टेप थोड़ा सा उसके बाद इसमें कुछ पेस्ट है और कुछ हिस्प्रू है इस प्रकाट से क्या है कि हमें अनलाइन में यह समान मिले हैं और यह आरफ हैं के उपर एक जाली लगाने के लिए भी दिया करेंगे कुछ इस प्रकाट से उसके बाद हम इसके उपर पेल्पीर मार्ड़ा करक कर अपको एक बार रखके दिखाते हैं क्या गरेंगे यहां पर यह पर यह पर मार्ड़ू इस साइड ठंडा करता है दिखनी रहा है इस साइड लिखा हुआ इस थंड़ा रहता और यसपाइट खरम वह ता तो हम यहाँ पर यहाँ पर guilty अ मार्डी मार्डीय बैश से चीपका देंगे चीपकाने के बाद pię किये जो हमने आपको cardboard दिखाया था एक इसके ऊपर रख देंगे इसे साइऑ का होल कर लेंगे जिस कर लेंगे इस प्रकार से को से होल करने के बाद में इस पर घ्रके दिंगे यहां पर यह बड़ा वाला इंग सिंग पुछ तरब पर रखेंगे और यहां शलीक यह नहीं दाएगा हिट सिंक रखें उसके बाद यह फैन रखकर यहाँ पर इसे लगा के उसके बाद हम उपर से भी एक कवर लगा देंगे इधर से गरम हवा निकलेगा इधर नीची तरफ यहाँ पर रंडा करेगा और यहाँ पर भी हम क्या करेंगे इसमें एक दर्वाजा लगा देंगे जिसके लिए हमने क्या काट के यहां पर रखा है देखिए काड़ यहां पर आ जाएगा इसके लिए हमने क्या किया है कि जो दर्वाजे में कब्जा लगता है छोटा सा उसको भी हम खरीद के लाएं है यहां पर इसे हम लगाएंगे यहां पर तो कुछ इस प्रकार से हमारा बनेगा तो आपको जब बनाएंगे मतलब बना देंगे तो बनाते वक्त आपको दिखाएंगे हमने कैसे बनाया और कंप्लीट होकर भी कंप्लीट करके भी दिखाएंगे इस प्रकार से देख सकते हैं हमने इस बॉक्स के अंदर इसे फिक्स कर दिया है यह हमारा कार्ड बोर्ड का बॉक्स है उसी क के अंदर हमने थर्मा कोल के बॉक्स को कट कर दिया अच्छी तरह से इधर हमने यहां पर एक हीट सिंक लगाया है जो कि हमें क्या करेगा और यहां पर देख सकते हैं आप कि हमने मार्केट से खरीद के लाएं कबजा दरवाजा लगाने के लिए तो कि इस प्रकार से हमने इसम क्या करेंगे इसमें धर्वाजा लगा लाएं के देखिए हमनेधर वालया कुछ इस प्रकार से उनाया है दर्वाजा में हमने क्या किया है के थर्मा कोल का पीस क्या है चपका दिया उसके बाद हमने इसमें भी दो वो इस क्रू लगा रखें और खोलने के लिए इसमें एक हैंडल बना रखा है यह दर्वाजा है अभी इसमें हम इस प्रकार से क्या गरेंगे कस देंगे तीसे हम आपको कस कर दिखाते हैं यहां पर देखिए ऐसे मिसकबजे को अंदर की तरफ करेंगे और इसमें लुग हैं इसके बाद क्या है यह दर्वाजे को इसमें कस देंगे तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं हमारा दर्वाजा कर दिया गया है अभी हमारे जो कबजा है इस पर हमने इस परो के दोरा टाइट कर दिया है दर्वाजे को इस प्रकार से दर्वाजा खुल जाएगा देख यहां पर हम पर यहां यहां पर यहां पर कुछ इस परकार से रख देंगे इसमें वह लगाके पेस्ट लगाके तो यहां पर हम प्लटीर माडिल को रख देंगे उसके बाद उपर से एक हीटसिंग रखेंगे यहां पर हमारा दूसरा हीटसिंग है जो की हीटसिंग यह हमारा दूसरा वाला है यह बड़ा साइज में लेकिन उससे पहले हम क्या करेंगे यहां पर आपको यह हमारा कार्डबोर्ड इससे भी यहां पर लगाएंगे क्या होगा कि यहां पर जैसे हम इसे लगाएंगे इससे हमारा क्या होगा कि जैसे अगर हमारा दोनों हीट सिंग आपस में टश करेंगे तो नीचे ठंडा उपर गरम दोनों आपस में क्या करेंगे अस्थना अंत्रन करने लगांगे हीट को तो इस प्रेकार से हमें क्या करना कार्डबोर्ड को लगांँ जिससे खाम पर यहां पर करते हैं कि इस प्रीकार से इस उन्म का करें के फैननों को यहां पर कर देंगे ऐसे हम पैस्ट लगान दुट यहां पर हमारे पाश देखिए हमने आरडर जो किया ता फसानुत प्लेश्टshit Panthe इस प्रकार से इस पर देखिए क्या लिखा हुआ है हीट कंडक्शन इस पर फॉर एलेडी सीपीओ कूलर यूजड इस प्रकार से हम इस कार्डबोर्ड को यहां पर अब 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 इस पर प्रेस्ट लगा के कसने का प्रयास करते हैं हम आपको यहां पर मतलब बता चुके हैं प्रेस्ट लगा के कसेंगे तो यहां पर फ्रिज्ज जो है इस पर क्या हुआ है कि यहां पर एक फैन लगा हुआ है फैन की नीचे हमारा क्या है हीट सिंक है यह हीट सिंक आपको यहां पर अच्छे नहीं दिखाई दे रहा है अप सा ad board इनमादव इस हीटिति इंक और हमारे हंदर में हीटिति लगा हुआ है और अदर में फैन भी लगा हूआ यह देखिए हमारा बॉक्स खुल सुगा है यहां से यहां पर अंदर में हमारा क्या लगा हुआ है यहां पर फैन लगा हुआ है जो कि हमारा हीट सिंग एक ठंडा होगा एक हिट मतलब गरम होगा तो यह जो ठंडा वाला हीट सिंग हैुसकी हाओ मतलब क्ल को क्या करेगा इसमें अंदर फ्यो नहीं तो हम कितना भी उच करें अगर जैसे किसी रूम में हम ला के अगर बर्फ रख देंगे तो रूम पुरा ठंडा होगा नहीं कि उस्थंडा को ठंडळक को रफायम फैलाएंगें सुह इसमें एक हाई एक कष़्ड हे जिससे अधियरे में दिखाई देगा इसके अंदर उसके बाद क्वाद किया हुग कि यहां पर हम पालटी據 हीट्सिंग के बीच में से कारड़ बूर्ड को रखकर कच दी उसके बाद कारड़ को यहां पर छिपका दी और यहां क्या करेंगे इसको ठंड करना ऐसे बंद कर देंगे बंद यहां पर हैंडल भी हमने लगा रखा है और इसमें चलाने के लिए सभी इसका लगा है एक बलफ लगा है दो यह फैन लगी है एक प्रडियर मार्डियूल 12 बारा बॉल्ट 6 एंपियर का है उसे हम डायरेक्ट बिदाउट किसी रजिस्टेंस से ऐसे डायरेक्ट ले जाके जोड़ देंगे बारा बॉल्ट 6 एंपियर वली बैटरी से उसके बाद यहां पर दिखकेगी 12 बॉल्ट 0.18a वह है 12 बॉल्ट 0.18 एंपियर का इसमें रेजिस्टेंस लगाएंगे, इसने हमने सब ओम का रेजिस्टेंस लगा दिया है उसके बाद यह जो नीचे वाला फैन है वह भी 12बउल्ट का है और 0.17 0.17 एंपियर का है इसमें भी लिखा हुआ है आप यहाँ पर देख सकते हैं 12 बोल 0.17 एंपियर इस प्रकार से इसमें दिखाई दे रहा है तो इसमें भी हमने एक रजिस्टेंस लगा है जिससे 7 एंपियर की करेंट न जाये उसमें दोनों में रजिस्टेंस लगा दिया है और यह रजिस्टेंस देखिए हमारा इसके लगा उसके बीच में दबा हुआ और पाउर सपलाई देने के लिए हम यहाँ पर आपको 12 वालिट का क्या लगाएं सब्सक्राइब लगाएं हैं देख रहे हैं आप यहां पर बाराव का सब्सक्राइब प्लाय निकलेगी प्लस वाली सारी सप्लाई हम ने एक साथ दे यहां पर देख सकते हैं socket में दिख रहा होगा आपको यहां पर कि अबने प्लस वाली जो supply है यहां पर देखिए एक साथ देदी है इधर माइनस है यह माइनस वाली हमने लेकर आया इंग कि मिफके सुम थे च्षयाग में जोड दिया है उसके बादू आपर वाले पॉइंट से सारे माइनेस कंशन हमने सभी में दे दिये हैं अब यहाँ पर आपको हम दिखाते हैं यह हमारी बैटरी है यह व्ह," घुत ह यह कम दीख रही होगी में करके यहां से मैं वायर को निकाल के इसमे एक बाराव वल्ट का क्या किया है मेल वाला यहं करती है न पैट करती हैं कि यहां पर अब यहाँ पर जैसे स्वीचान करेंगे देखिए आप यहाँ पर पंखा देख रहे हैं यह भी रोटेट नहीं कर रहा है यह पंखा भी रोटेट करने लगेगा यह देखिए रोटेट करने लगा अब गरम वाली हवा को क्या करेगा बाहर निकालेगा और यहाँ पर कर दिख रहा है और फैन घूम रहा है इस प्रकार से क्या करेगा वर्क करेगा